हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छोंगे और हमारे इस यूट्यूप चैनल में आपको बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाई से इस्टोराइट के बारे में एक सबसे सब्सक्राइब करते हैं पिस तरीकी से लोगों या फिर आपने खुद भी को यूज करी हो या कोई बैनेफिट्स क्या है साइड एफेक्ट्स क्या होते हैं लोग को और क्या पैस कितना पैसा लगता है कितने महीनों में काम करती यह चीज़े ये देखिए ।ो तो देखो ग अच्छे नैच्रल समों से खाखागे मेरे लड़के कुछ मेरे पस ऐसे भी लड़के हैं समों से खागे भी competition के लें और जीत जीत के आएं वो genetics करता है जिनके अच्छे genetics है superior genetics हैं तो उन पर इस युट दो गुना तीन गुना पांच गुना तक वर्क करती है और जो जिनके genetics खराब हैं बेकार हैं मैंने ऐसे लड़कों को भी मैंने मैं नाम नहीं लूँआ है आप एक लड़का आए पांच महीने से उसके transformation करा रहा हूँ और मैंने मतलब पूरा अपनी bodybuilding का experience उस पर जोग दिया बड़ी मुश्किल से मैं उसको साथ से आठ बोड़ी परसंट मतलब 8 भी नहीं श्याद 10% body fat पे लेकर आया हूँ हर चीज लगा के उसका body fat नहीं घर रहा था सब कुछ लगा के देख लिया और एक लड़का मेरे पा मतलब पांच महीने में और 8 weeks में मैंने उसे इतना चेंज कर दिया क्योंकि उसके genetics अच्ते थे उसका metabolism भी अच्छा था और वो चीजों को use कर रहा था तो उसकी चीजों पर उसके work कर रही है ठीक है तो कोछ लोग होते हैं जिन पर steroid भी काम नहीं करती है हलके हलके मतलब ऐस कि hard work करेगा तो बन जाएगी लेकिन poor genetics वाले लोगों के लिए बड़ा टाफ हो जाता यह steroid से भी तो steroid जादू नहीं करते हैं जादू उसी पर करते हैं जिसके genetics अच्छे होते हैं अब एक example लेलो जैसे classic physique का bodybuilder open bodybuilding में नहीं जा सकता क्योंकि उत्ता मसलमा सो carry नहीं कर पा मेरे वैसे genetics नहीं कि मैं जो है 120 कि लोगा हो जाऊं लेकिन कुछ लोग हो जाते हैं जिनके genetics अच्छे होते हैं तो steroid काम तो सब पर करता है किसी पर जादा करता है किसी पर कम करता है अब ऐसा नहीं होता है कि मानो मैं इस्ट्राइट ली मैंने उसमें मुझे कम वर्किया फि तो और डोस बढ़ाने से साइड इफेक्ट बढ़ेंगे रिजल्ट नहीं बढ़ेंगे तो आज कल के लोग मतलब लड़के जो हैं 18, 20, 23 साल तक के या फिर 25 साल के वह इन्फुरेंस बहुत जल्दी हो जाते हैं कि यार कि मुझे ऐसी बोड़ी चाहिए कि मैं इस्टाग्रा लेके कोई नहीं मत था आज तक मुझे बता दो किसी ने इंजेक्शन लगाया उसकी मौत हो गई हो इंजेक्शन इस्टुराइड से स्लो साइड एफेक्ट होते हैं हलके हलके करके चीजों को खराब करता है अब जैसे एक डबलो एचो की एक स्टडी थी जिसमें मुझे मैं मैंने एक भाई सभी सुना था कि 500 mg टेस्टोस्ट्राइड देया गया 10,000 लोगों पर दस साल तक 10,000 लोगों पर पांचों एमजी टेस्टोस्ट्राइड दिया गया यह जो है एक रिसर्च करी थी तो उनके लिपिड प्रोफाइल में उतना ही कमी आई जितना 10 साल में नॉर ही अगर वो ले रहा है तो अईसा तो नहीं काकिल करेंगा पूरी दिद्गी लेनिया उसे वूमा पूरी जिन्दगी लेनिये एसी टेस्टोस्ट्राइं है मतलब कि साइड इफेक्ट कहीं हलके फुलके होते लेकिन ऐसा नहीं कि तो लोगों रहे कि एक्दम से मौत हो जाए इस्टोराइड ऐसा ऐसे मर जाएंगे, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ठीक है, दारू पीनों को बच्छा बता रहा है, दारू पीन अच्छी बात, मतलब आप ले सकते हैं, यह आपकी चोईस है, लेकिन इस्टोराइड से फॉरण मात हो रही है, तो ऐसे लोग अब सही नहीं है लोगों के लिए, लेकिन तो लोग किसी को बहुत जाएडा किड्या है तो ते मंट थोड़ चाहिए, तो तरीके से स्टार्डक। उसके बाद इस्टिराइड यूज करो, उस वक्त इस्टिराइड ज्यादा भी जल देगी और आपको हेवी डोज भी चलाना नहीं पड़ेगी, इंडिया में सबसे जादा इस्टिराइड का अब्यूज होता है, बाहर के बॉड़ी बिल्डर्स इस्टिराइड यूज करते है लेकिन वो अभी उस नहीं करते हैं, इंडिया में सबसे जादा लड़के अभी उस करते हैं, जिम के पहले ही साल में इस्टिराइड यूज करने लगते हैं, डोज बढ़ाते बढ़ाते बढ़ाते, अपने liver kidney की महाभेने कर लेते है, मैं जो है या लेंग्वेज हूस कर रह और कुछ भाईया कुछ कोचेज भी है कमाने के चक्कर में उन्हें तो बड़िया कमाई होती है तो फेल के स्ट्राइट लगा देते हैं लेकिन बाद में फिर लड़का खराब होता है कई सारे ऐसे लड़के आते हैं भाई मेरे पेट में अलसर हो गया था अब मैंने ठीक कर ल यह थोड़ी है कि आप खराब कहीं से करके आए तो मैं मेरे पास ऐसे भी लोग आते हैं कि भाईया मुझे तैयारी करा दो पहले उनकी हिस्ट्री लेता हूं जैसे डॉक्टर भी आपको बिमारी बताऊगा तो पहले हिस्ट्री लेगा उसके बादी इलाज करका मैं अभी ऐ बच्चे नहीं होते हैं एक सबसे बड़ा सवाल यह है लोगे मन में तो आपका इस पॉइंट पर क्या कहना है कि मतलब बच्चों वाला पॉइंट वैसे तो लोग को पता ही होगा लेकिन अगर आप नहीं तो बरसों से चले आ रहे हैं जब हम पहले लोग यह कहते ते जिम क साइस करते रहेंगे उंगलिय उठाते रहेंगे ऐसा कुछ नहीं है मैं दस लोग को जानता हूं जिन्होंने कभी जिम में कदम नहीं रखा वो बच्चे के लिए भाग रहे हैं और ऐसे भी लोग हैं मुझ समित जिनके दो दो बच्चे चाचर बच्चे थीक है मेरे फादर सबूद करको है अब तो हैं इतने ड़ान पचाण के वॉर्टा हो ऑन्होंस तो यहां अदि होसा है तर अपनी कि स्ट्राइड अगर अगर है ंगिर European PCT ना करो proper और अच्छे से गाइड ना करो मतलब किसी अच्छी guidance में ना करो तो problem आ सकती है लेकिन मैंने ऐसे लड़कों वे treat गया जिनका sperm count zero हो गया था और बाद में उनका बिलकुल सही हो गया लेकिन वो का मैंने वो भार से खराब करके आये लेकिन मैं कोशिच यही करता हू कि खराब लड़के ना पकड़ू सही अच्छे लड़के हूं उनहीं ट्रेंन करा हूं अच्छे जैसे को इंसान लेना चाह रहा है या बॉडी बिल्डिंग में उतरना चाहा है कॉम्पटिशन की त्यारी करना चाह रहा है स्टेज वगारा खेलना चाहिए ने निकि आज का त या फिर कहीं पर किसी से सुन लिया या टेइनर से पूंच लिया कि चलो यह वाले सोड लगा लो या यह वाले इस्टोराइड यूज कल लो तो कितना हथ तक वह चीज सही है कितना अजारा दुक्सान दे सकती है फ्यूचर मुन एक मैं अपना परसनल एक्सपिरियंस बता रहा मेरा जब मैंने बॉड़ी बिल्डिंग स्टार्ट करी है वह वह जमाना वह था कि रैपर चुटा के रैपर चुटा के लोग को इस्टोराइड दिये जाते थे कोई मेडिकल चेक अप नहीं होता था अंधाधों ने इस्टोराइड दी जाती थी उसकी बॉड़ी में क्या कम रही अब बहुत जमाना चेंज हो गया है लोग अवियर हो गये हम ने उस जमाने में करिए ती जब लोग स्टोराइड बताते भी नहीं थे इस जए पताथ और यहां से सटोर्टे क्यों कुछ बी नहीं पता था ठीक है मैं उस जमाने में शुरू करी मैंने खुद बिना guidance से start करी तो मैंने बिना guidance से start करी और मैंने competition भी खेले ठीक है मुझे ये पता था कि जब हम body building competition खेलते हैं तो carb zero कर देते हैं और protein protein लेते हैं fat से कोई मतलब नहीं आप zero कर दिया और protein लेना है तो मैंने अपनी body को इतना torture करा और 10 साल 10 साल मैंने body को torture करा 10 साल के अंदर मेरे body में side effect आई इसलिए बता है मैं डरा नहीं रहा हूँ मैं सब विल्कुल सच बता रहा हूँ जो गलतिया मैंने करी मैंने कभी BP चेक नहीं करा अपना जब body builder आप लिख लो इस बात को कि आप अगर gaining cycle पर हो जब cutting पर हो gaining cycle खास तोर से अपना BP measure करते रहो अपना BP को track करते रहो ठीक है मैंने अपना BP track नहीं करा मेरे headache हुआ BP की वज़े से बीप बड़ा headache हुआ मैंने सरदर्द की गोली खाली बीप बड़ा headache हुआ सरदर्द की ऐसे मैंने सालो साल में यही करता रहा और bodybuilding भी करता रहा उसके बाद जब मुझे थोड़ी सी problem होई मैंने check-up करवाना शुरू करता मैंने जब check-up करवाया तो मेरा cretinine level 2.4 जो normal range 1.1 या 1 होने चाहिए वो मेरा range थी cretinine level की 2.4 मैं physician, normal physician के पास गया उन्होंने मुझे दवाई लिखी और फिर थोड़ा सा दवा दी की और मुझे nephrologist के पास refer कर पहना मुझे बोले ultra sound कराओ पहले उन्होंने मुझे बोला कि मैं ultra sound कराओ मैं गया मैंने जाकर ultra sound कराया ultra sound उन्होंने ऐसे करके देखा बोले आप एक काम कराओ आप ये nephrologist के पास जाओ जो kidney के specialist होते हैं तो उनके पास जाओ ये आपका case वही देख भाएंगे उसने मुझे वहाँ refer कर दिया मैं जब उनके पास ले गया तो मेरी kidney पर swelling थी swelling इस वज़ाए से थी कि मेरा BP सालो साल बड़ा रहा उस वज़ा से मेरी kidney पर आगया load मैं गया तो मैंने doctor से गा दिखाया उन्होंने कहा रहे क्या करते हो मैंने उन्होंने पूरा बताया फिर उन्होंने मुझे कह दिया कभी जिन्दगी में तुम body building मत करना मैंने workout साथ दिन तो workout छोड़ोना पड़ेगा तुम्हें 10 दिन और सिर्फ running करो workout भी एक-दो महीना बंद कर दो protein मुनोंने मेरा कम करा दिया carbs वाली diet दी सब चीज़ बंद करा दिया मेरा अब मैं उस टाइम पर इतना depression में चल गया था Man of India के टाइटल भी चीता और अब मैं body building कर रहा हूं बढ़िया कर रहा हूं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूं बिना experience के मैं भी मैं भी मैंने बिना experience बिना किसी के guidance में मैंने यतना बड़ा नुकसान उठाया बिना experience के नहीं बहुत सारी चीजें मैंटर करती है इंडिया में गाइडेंस भी सही नहीं है और हमार जितना छोटा उतनी कम गाइडेंस इसलिए आप जहां भी करो भाई सबसे बड़ी आए डॉक्टर पे पैसा फूकने से बाद में अच्छा है कि किसी अच्छे कोच को पैसे दो ठीक है अच्छा कोच हायर करो पैसे देके उससे बादी बिल्डिंग करो और अगर आपकी जेवे में पैसा नहीं है तो बादी बिल्डिंग मत करो ठीक है ना लेकिन अपनी हेल्थ के साथ ही इस्टेराइट के साथ लेके रिस्क ना लो तो उम्मीद करता हूँ आपको काफी स चाहते हैं त्यारी करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में भाई का नंबर और इस्टाग्रम वगएरा मैं मेंशन कर दूँगा अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ज़रूर शेर करें अपने दोस्तों के साथ में तक उनको भी काफी सान मिल पाए लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें